नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल AsclepiusAyurveda में। दोस्तों, आज के सेशन में हम चर्चा करेंगे दालचीनी। ये गरम मसाला और औषधि दोनों रूप में इस्तेमाल होने वाला ये दालचीनी के बारे में आज हम इस सेशन में चर्चा करेंगे। आज के सेशन में हम बताएंगे आपको Dalchini kya hai, दालचीनी के अन्य नाम क्या हैं, इसके स्वाद, इसकी तासीर क्या है, इससे होने वाले फ़ायदों के बारे में हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। इसके अलावा इस वीडियो में हम दालचीनी से रिलेटेड एक PDF भी डालेंगे जो कि आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक बार मैं फिर से कहना चाहूँगा कि दोस्तों, आप चैनल में नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। तो आइए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Dalchini kya hai. आमतौर पर हम अपने रसोई में मसालों का इस्तेमाल करते रहते हैं, बहुत सारे मसालों का इस्तेमाल करते हैं जिसमें दालचीनी भी शामिल होता है। ये एक छाल के रूप में भूरे रंग का होता है जो कि खाने के स्वाद को काफ़ी लजीज बना देता है। दालचीनी के उपयोग सिर्फ रसोई घरों तक ही सीमित नहीं है, बल्कि इसका इस्तेमाल मिठाई बनाने, केक, चॉकलेट तथा बहुत सारे औषधियों के रूप में बनाने में किया जाता रहा है। दालचीनी एक बेहतरीन एंटीऑक्सीडेंट है जो कि वात एवं कफ दोष में काफ़ी कारगर होता है। इसके अलावा दालचीनी की खेती केरल राज्य में की जाती है, इंडिया में। इसे दालचीनी, त्वाक, सिनामन इत्यादि के नामों से भी जाना जाता है। दालचीनी के पत्तों और छालों से तेल बनाया जाता है। दालचीनी पौधे का छाल सबसे अधिक इस्तेमाल होता है। दालचीनी का स्वाद हल्का तीखा मीठा होता है तथा इसकी तासीर बहुत ही गर्म होती है, इसलिए इसका इस्तेमाल अधिकांशतः ठंडियों में किया जाता है। अब हम बात करेंगे दालचीनी से होने वाले फ़ायदे। दालचीनी से होने वाले फ़ायदों में दालचीनी का प्रयोग चेहरे के कील मुहासों में भी होता है तथा मृत कोशिकाओं की मरम्मत भी करता है। गठिया या गठिया से होने वाले दर्द से यदि लोग परेशान हैं तो इसके लिए ये बहुत ही कारगर होता है। इसके अलावा इसका उपयोग हमारे बॉडी से कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम करने में तथा मानसिक रोगों में काफ़ी कारगर होता है। इसका प्रयोग कैंसर एवं मधुमेह में बहुत ही अच्छा लाभ पहुंचाता है। दालचीनी हमारे हृदय तथा दिमाग की कार्यशीलता को काफ़ी सक्रिय करता है। दालचीनी तनाव तथा पाचन संबंधी समस्याओं में भी काफ़ी उपयोगी माना जाता है। इसके अलावा दालचीनी का चाय पीने से हमारे शरीर के विषैले तत्व बाहर निकल जाते हैं और ब्लड शुगर को नियंत्रित करने में काफ़ी कारगर है। दालचीनी का इस्तेमाल सांस संबंधी समस्या, अपचन, वेट लॉस करने में होता है। दालचीनी की तासीर गर्म होती है जिससे हमारा ब्लड सर्कुलेशन तेज हो जाता है। इसे ठंड में सर्दी और जुकाम होने से बचने के लिए यूज किया जाता है। हमारे बालों के लिए भी दालचीनी काफ़ी कारगर सिद्ध होता है। जिन्हें एलर्जी का प्रॉब्लम है उन्हें बिना चिकित्सक परामर्श के इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इसके अलावा स्तनपान कराने वाली महिलाएं या जिन्हें एलर्जी का प्रॉब्लम है उन्हें बिना चिकित्सकीय परामर्श के इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इसके अलावा गर्मियों में इसकी इसका सेवन बहुत ही कम मात्रा में करना चाहिए। आज के सेशन में दोस्तों हमने दालचीनी क्या है, दालचीनी के अन्य नाम कौन-कौन से हैं, इसका स्वाद कैसा होता है, इसकी तासीर क्या होती है, इससे होने वाले फ़ायदे और इससे क्या नुकसान हो सकता है, इन सब के बारे में हमने जाना। तो I hope दोस्तों आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी है तो कमेंट ज़रूर कीजिए और इसमें और क्या सुधार चाहिए ये सारी बातें हमको कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में नए सेशन में। धन्यवाद।